हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल स्वातीज रसोई आज मैं आपको बताने जा रही हूँ आखों की रोशनी कैसे बढ़ाएं इसका बहुत ही आसान सा उपाय आखों की रोशनी कुछ हद तक हमारे आहार और जीवन शैली पर निर्भर करती है आज जो पौडर मैं आपको बताने जा रही हूँ उसका लागातार सेवन करने से आखों की रोशनी बढ़ जाती है दिमाग तेज होता है इसमरन शक्ती बढ़ती है और चेहरे पर चमक भी आती है इसे देखने के लिए आप पूरी वीडियो को देखिए आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंड और रिलेटिव में से शेर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए उसके बाद बेल आइकोन को दबा दीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे इसके लिए हमें तीन चीजों की आवशकता होगी सौप, बादाम और मिश्री यहां हम बरावाला मिश्री यूज़ करेंगे इसमें धागा भी लगा रहता है अगर आपको यह मिश्री नहीं मिले तो आप छोटी मिश्री भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन अच्छे रिजल्ट के लिए हमें बरी वाली मिश्री ही यूज़ करनी चाहिए तीनों की कॉंटिटी हम इक्वल रखेंगे सौग्राम सौफ, सौग्राम बादाम और सौग्राम मिश्री सौफ में कैलसियम, सोडियम, आईरन और पोटेसियम काफी मात्रा में पाया जाता है जो आँख की रोशनी बढ़ाने में मदद करती है बादाम में प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स और फैबर्स होता है जो यादास्त बढ़ाने और आख की रोशनी को बढ़ाने में मदद करता है अब इन तीनों को एक जार में डाल कर इसका बारिक सा पौडर बना लेंगे अब इसका पौडर बना लेंगे इसे पीस लिया है, अब इसे एक बौल में निकाल लेंगे पौडर तयार है, इसे रोज एक चमच सुबा और एक चमच रात को सोने से पहले दूद के साथ लेने से 40 दिन के अंदर चश्मे का पावर कम होने लगेगा आप इसे ठंडी में जरू ट्रै कीजिए आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी, अपना experience नीचे comment section में लिख बेजिए लाइक कीजिए, शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल को जरूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का notification आपके mobile पर आ जाए अगर आप इस वीडियो को Facebook पेज पर देखते हैं तो मेरे Facebook पेज को लाइक कीजिए Instagram पर मुझे follow कीजिए Thank you